नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों ये आपका Weekly Current Affairs है, इसका पार्ट टू है और आप इसको जरूर देखते रहिए। और आपका ये समझ लीजिए करंट अफेयर में जो पिन पॉइंट चीज़ें होती हैं जो करंट अफेयर में आती हैं लेकिन आपने उनको मैगजीन्स में नहीं दी जाती हैं, क्योंकि मैं पूरा करंट अफेयर जो है ये मैं वेबसाइट से और आपका जो है न्यूज़पेपर जो होता है, बहुत सारे एग्जाम्स में जो है न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए इसीलिए कहा जाता है क्योंकि न्यूज़पेपर की जो न्यूज़ होती है वो मैगजीन्स कवर नहीं कर पाती हैं। इसीलिए मैं आपको जो है वहाँ से ये पूरा का पूरा करंट अफेयर कर रहा हूँ। ये देखिए, ये तेईस अगस्त से लेकर और तीस अगस्त तक का ये आपका Weekly Current Affairs है, इसका पार्ट टू है। पार्ट वन मैं पहले निकाल चुका हूँ, आप जाके प्लेलिस्ट में चेक करिए। चलिए देखते हैं कि इसमें क्या चीज़ दे रखी है। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं हम, देखिए सबसे पहले देखते हैं कि the untold story, the untold story जो है ये दिल्ली दंगों के ऊपर पुस्तक बनी हुई है। ठीक है, ये बहुत सारे राइटर्स ने बनाई है और इस वजह से जो है ये आ, हाँ देखिए the untold story, ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है। जैसे क्वेश्चन अगर आ जाता है कि दिल्ली दंगों के ऊपर कौन सी पुस्तक है, ये क्यों न्यूज में है? ये न्यूज में इसलिए एक कंपनी है ब्लूमबर्ग, ब्लूमबर्ग, ठीक है, ये इंटरनेशनल पब्लिशर ब्रांड है, ये असल में है इंग्लैंड का, लेकिन इसकी शाखाएँ जो है बहुत सारे कंट्रीज में फैली हुई हैं। अब हुआ क्या, जैसे पुस्तक की लॉन्चिंग होने वाली थी, लॉन्चिंग होने से एक घंटे पहले ही इस पर ब्लूमबर्ग पर इतना ज़्यादा दबाव डाला गया, आ, मतलब अलग तरीके का दबाव था वो कि उसने जो है ये बुक जो है ये पब्लिश करने से मना कर दिया और इसका जो लॉन्चिंग टाइम था एक घंटे बाद उसको भी बिल्कुल बिल्कुल तरीके से उसको रद्द कर दिया। जिस वजह, इसी वजह से ये न्यू ये बुक जो है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। ठीक है, क्योंकि लास्ट टाइम में इसका जो है आपका पूरा के पूरा जो एक तरीके से जो लॉन्चिंग थी वो इसकी रद्द कर दी थी और कंपनी ने अपने हाथ पीछे कर लिए थे। सेकंड आपका है, सेकंड है national commission for protection of child rights. ठीक है, ये कब बना? ये अभी न्यूज में है थोड़े दिनों से। ठीक है, ये कब बना? ये 2007 में बना है। क्योंकि देखिए जो जीएस में जो मिसलेनियस क्वेश्चन होते हैं ना दोस्तों, मिसलेनियस क्वेश्चन होते हैं ना, वो इस तरीके से ही कवर किए जाते हैं कि जिसमें कि वो कुछ भी दे देते हैं। अब वैसे अगर आप जीएस नहीं, जीएस अगर पढ़ोगे तो ये कभी चीज नहीं पढ़ोगे, national commission for protection of child rights. इसीलिए इसको न्यू, क्योंकि वो चीज न्यूज से कनेक्ट करके दे, वो करंट से कनेक्ट करके देते हैं, इसीलिए आपको थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी। ठीक है, तो कब बना? ये 2007 में बना था। ये किस एक्ट के थ्रू बना था? ये था protection of child right act के द्वारा इसको बनाया गया था। ये आपका संसद में इसको पास किया गया था। ठीक है, उसके बाद इस एक्ट के द्वारा ही जो है national commission for protection of child right, मतलब बच्चों के अधिकार के संरक्षण के लिए जो राष्ट्रीय आयोग बनाया जा, बनाया गया है वो इसी के द्वारा बनाया गया है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। और इसके चेयरमैन कौन है? वो है प्रियंका कानूनगो। इनको कानूनगो से याद करके रख लेना आप, ठीक है, तो इससे आपको ये चीज हाँ, जो है याद रहेगी। फिर देखते हैं ICC cricket hall of the fame ये अनाउंस करे गए हैं। ये तीन अनाउंस करे गए हैं, लीसा स्टालेकर, स्टालेकर, जहीर अब्बास और जैक कालिस, ये तीन नाम जो हैं ये ICC hall of the fame में आपके किए गए हैं। देखिए दोस्तों, ये jail Warder और आपका जो है jail Warder और यूपीएसआई, ठीक है, जो बहुत सारे मैं समझता हूँ 50 टू 60 परसेंट बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने ये दोनों फॉर्म भरे होंगे, इसलिए कंबाइन करके तैयारी करके चलिए। jail Warder की तैयारी अलग नहीं होती है, जो आपको कह रहा है jail Warder की तैयारी अलग होती है वो बिल्कुल गलत कह रहा है, ठीक है। यूपीएससी की तैयारी थोड़ी थोड़ी सी मतलब ऊपर लेवल की होती है, लेकिन जब आप ऊपर लेवल की तैयारी कर लोगे तो jail Warder आपके पास अपने आप ही पेपर वो निकल जाएगा आपका। तो यह है ICC cricket hall of the fame, उसमें तीन नाम दिए गए हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं, विश्व का सबसे तेज मानव कंप्यूटर जो है वो कौन सा है, किसको मतलब ये अवार्ड, ये world गिनीज बुक में ये जो है उनका नाम दर्ज हुआ है, ये india के हैं और इनका नाम है नीलकंठ भानु, ठीक है। ये विश्व के सबसे तेज ह्यूमन जो कंप्यूटर होते हैं उनमें इनका नाम दर्ज कर दिया गया है। एक बुक पब्लिश हुई है, ठीक है, the India way strategy for an uncertain world, ये किसने लिखी है? ये एस जयशंकर ने लिखी है। और एस जयशंकर कौन है? इस समय फॉरेन मिनिस्टर हैं, फॉरेन मिनिस्टर मतलब आपका विदेश मंत्री हैं, ठीक है, एस जयशंकर, इन्होंने लिखी है ये इस बुक का नाम। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक हो जाती है, ठीक है, दोनों बुकों के नाम जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर उसके बाद एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये आपका ये भी थोड़ा सा हटकर है, ठीक है, लेकिन ये अभी लेटेस्ट में आज का ही सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का रूल है ये, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या दे रखा है, इसमें ऐसा दे रखा है, जैसे समझ लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था आज के टाइम पे, सुप्रीम कोर्ट से ये पूछा गया था, ठीक है, एक वहां पर पीआईएल गई थी, उसमें ये पूछा गया था सुप्रीम कोर्ट से कि क्या जैसे क्या कास्ट के अंदर भी सब कास्ट में बांटा जा सकता है आरक्षण को। जैसे मान लीजिए ओबीसी में आरक्षण जो है वो आपका 23% है, ठीक है, 27% है शायद, जितना भी है, ठीक है। अब इसमें से ओबीसी में भी क्या कर सकते हैं कि जैसे क्या कर दें कि ओबीसी की मान लीजिए 100 जातियां ऐसी हैं, ठीक है, जो कि हाई ऊपर हैं, मतलब ऊपर मतलब ओबीसी का सबसे ज्यादा आरक्षण का जो फायदा है उन्हें ही मिला है, लेकिन जो ओबीसी में तो आती हैं लेकिन वो दबी हुई इतनी ज्यादा है कि उनको आरक्षण का फायदा ही नहीं मिल पाता है। तो वो जो है सब कैटेगराइजेशन ऑफ रिजर्वेशन, मतलब इस 27% को भी टुकड़ों में बांट दिया जाए सब कास्ट करके कि ओबीसी में, हाँ भाई ओबीसी में ये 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 कास्ट जो है ये आपका उनके लिए जो है 7% होगा, ओबीसी में आने वाली इन इन कास्टों का 9% होगा और ओबीसी में ही आने वाली ये ये जातों का 11% होगा। ये सब कैटेगराइजेशन ऑफ ओबी वो रिजर्वेशन हो गया ओबीसी सर्टिफिकेट का, ओबीसी कास्ट, कास्ट का जो है, ठीक है। तो ये सुप्रीम कोर्ट से जब पूछा गया था, सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए जो है आपका बोल दिया है कि हाँ इसको करा किया जा सकता है, जिससे कि रिजर्वेशन का फायदा एक तरफ ना जाए, ठीक है। ओबीसी में भी कुछ कास्टों के पास ही जो है या एससी में कुछ कास्ट के पास ही स्पेशल रिजर्वेशन जाता है, बाकी अन्य कास्टें जो है वो रह जाती हैं। ठीक तो इसी में से ही एक टिप्पणी और उसमें पढ़ने पे मुझे पता चली कि एस सी एस टी में किसी भी जाति को सम्मिलित करना और किसी जाति को बाहर निकालने का अधिकार राज्य सरकारों के पास नहीं होता है। अगर राज्य सरकार, जैसे उत्तर प्रदेश में पिछले साल की घटना है कि उन्होंने ओबीसी में कुछ जातियों को जोड़ा था, लेकिन वो चीज़ जो है हाई कोर्ट ने रद्द कर दी और सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको रद्द कर दी, क्योंकि स्टेट के पास पावर नहीं है किसी भी जाति को ओबीसी एससी एसटी, ठीक है, यहाँ ओबीसी और लगा लीजिए आप ओबीसी, ठीक है, ओबीसी एससी एसटी में किसी भी जाति को सम्मिलित करने या उसको बाहर निकालने का अधिकार जो है वो राज्य सरकार के पास नहीं है, वो या तो आपका संसद के पास है या फिर जो है केंद्र सरकार के पास है। ठीक है, केंद्र सरकार का मतलब होता है राष्ट्रपति के पास। ठीक, ये आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन आ सकता है, हाँ ना में ही आ जाएगा क्वेश्चन। फिर है अंडमान में कौन सी जनजाति ऐसी है जो विलुप्ति के कगार पर है? ठीक है, पूरे india में जो है एक अंडमान निकोबार में एक जनजाति रहती है जो कि विलुप्ति के कगार पर है, मुश्किल से पचास साठ लोग रह गए हैं उनके, और उनमें कोरोना फैल गया है, वो है, उनका नाम है ग्रेट अंडमानीज। ठीक है, जैसे बहुत सारे नाम दिए जा सकते हैं, जारवा दिया जा सकता है, जारवा, ठीक है, और बहुत सारे नाम दिए जा सकते हैं, तो उसमें आप याद रखना कि ग्रेट ग्रेट अंडमानीज जो है ये आपका ये विलुप्ति के कगार पर है और इसी में कोरोना फैल गया है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 200 अरब डॉलर की संपत्ति, निजी संपत्ति और लगा दीजिए इसमें। 200 अरब डॉलर की निजी संपत्ति को पार करने वाले पहला व्यक्ति कौन बन गया? वो है जोस बेजोस। ये कौन है? ये अमेज़न के जो है सीईओ हैं। ठीक है, मतलब अमेज़न इन्हीं की है संपत्ति, तो इनकी जो वास्तव व्यक्तिगत संपत्ति है वो 200 अरब डॉलर से भी ऊपर निकल गई है। ये फर्स्ट ऐसे व्यक्ति बन चुके हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट है 600 विकेट लेने वाला पहला तेज तेज गेंदबाज कौन है? ठीक है, इसको यहाँ ध्यान रखना, तेज गेंदबाज ये हैं आपके जेम्स एंडरसन, और ये कहाँ के हैं? ये इंग्लैंड के हैं। ठीक है, उसके बाद बोगेरिया झील, बोगेरिया झील जो है ये अभी न्यूज में है, ये केन्या में है बोगेरिया झील। ठीक है, अगर झील से वो कुछ क्वेश्चन दे देता है तो थोड़ा सा अभी इसको याद रखना। फिर ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है और ये हर साल न्यूज़ में आ जाता है, और इस ये न्यूज़ में क्यों है? ये पाकिस्तान जो है इस बार हो सकता है ये ब्लैक लिस्ट में चला जाए। ठीक है, ब्लैक लिस्ट में पाकिस्तान के जाने के चांसेस हैं, क्योंकि अब उसका मैं हमें इतना नहीं इतना नहीं देखना है कि पाकिस्तान क्यों जा सकता, हमें यह देखना है कि इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स इसकी फुल फॉर्म होती है। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है पेरिस में, पेरिस फ्रांस में इसका मुख्यालय। इसकी स्थापना कब करी गई है? 1989 में इसकी स्थापना करी गई है। और ये काम क्या करती है? ये काम ये करती है जो money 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 laundering and, ठीक है, money laundering and terror financing को रोकना। ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या होता है? जो हवाला होता है, ठीक है, जो हवाला का दो नंबर का जो पैसा एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जाता है। और टेरर फाइनेंसिंग का मतलब होता है जो आतंक में जो पैसा यूज किया जाता है, आतंक में जो पैसा यूज किया जाता है, आतंकवादियों को जो पैसा दिया जाता है, उसको रोकना कि कोई कंट्री या फिर कोई सरकारी इंस्टीट्यूशन या कोई कंट्री के अंदर कुछ कुछ ऐसा काम तो नहीं चल रहा है। तो ये एक संस्था ऐसी है कि अगर ये ब्लैक लिस्ट में किसी कंट्री को डाल देती है, ठीक है, अभी जैसे पाकिस्तान जो है वो ग्रे लिस्ट में है, ठीक है, ग्रे लिस्ट में है। ग्रे लिस्ट का मतलब होता है वॉच डॉग, ये लिस्ट होती है, मतलब उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान तरीके से देखा जाता है। अगर ये जैसे ब्लैक लिस्ट में चली जाती है, ब्लैक लिस्ट का मतलब होता है कि एक मैसेज जाता है पूरे world में कि इस कंट्री में आप जो है अब इन्वेस्टमेंट मत करो, क्योंकि ये कंट्री जो है पूरी तरीके से जो है जितना भी पैसा आप, आप वहाँ भेजोगे वो सब टेरर फाइनेंसिंग में चला जाएगा। तो ये कंट्री जो है कंट्रोल लगाती है मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर, टेरर फाइनेंसिंग को, ठीक है। तो इसीलिए इसका इतना ही चार बिंदु ही इसके ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बाकी आपको कोई चीज़ जानने की जरूरत नहीं है। दोस्तों मैं वीकली आपके लिए करंट अफेयर लेके आऊँगा और प्रीवियस जो करंट अफेयर है, प्रीवियस करंट अफेयर जो है वो मैंने जनवरी का आपका डाल दिया है, फरवरी का मैं दो से तीन दिनों में डाल दूंगा, ठीक है। तो आपका मंथली वाइज जो है मैं अगस्त तक उसको निपटा दूंगा, उसके बाद मैं इसको वीकली तरीके से कर रहा हूँ, ठीक है। जिससे वीकली में आपका ये होता है कि आपका संडे के दिन मैं डालूंगा, संडे के दिन आपको दिक्कत भी नहीं होगी, ठीक है। डेली के डेली जो करंट अफेयर पढ़ते हैं उनमें प्रॉब्लम होती है और आपका वीकली में आपका कुछ छूटेगा भी नहीं। अगर आप इनके नोट्स बनाना चाहते हो तो नोट्स बना सकते हो, ठीक है। और अगर आप जो है इस तरीके से ही देखना चाहते हो तो ऐसे भी आप देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैंने इसको प्लेलिस्ट में डाल दिया, आप जाके देख सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन के लिए भी मैंने प्लेलिस्ट में पूरी बना दी है, यूपीएसआई टारगेटेड पूरी कॉन्स्टिट्यूशन है। लक्ष्मीकांत को मैंने पूरा एक तरीके से आपको क्रिस्प करके आपको दे दिया है, वहां पर उस दिया है। उसके बाहर लक्ष्मीकांत से बेटर कोई बुक है ही नहीं, यूपीएससी के बच्चे पढ़ते हैं उसको, ठीक है। तो क्योंकि एक क्वेश्चन ऑफ लेवल जो है यूपीएसआई का बहुत अच्छा आता है, उसको मजाक में लेने की जरूरत नहीं है। Thank you दोस्तों।